नमस्कार, मेरा नाम है ओम प्रकाश। हम लोग आज आज से झारखंड Excise Constable में जो मैथ्स में दस क्वेश्चन आने वाले हैं उसी को देखने वाले हैं, जिसमें हम लोग सबसे पहला टॉपिक चूज़ किए हैं Percentage. इसको हम लोग आज, ये हमारा आज पहला क्लास है, इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। इसमें किस तरह के क्वेश्चन आते हैं वो सबको देखेंगे। इसमें कुछ प्रीवियस क्वेश्चन नीचे दिए हुए हैं, उसको आप देख सकते हैं। हमारा एक कोर्स भी रनिंग है जो आप ऐप में जाके देख सकते हैं पेपर थ्री के लिए। तो स्टार्ट करते हैं। Percentage, प्रतिशत। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, हमेशा एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखिएगा कि Percentage में टोटल जो होता है वो होता है हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट मतलब कंप्लीट। इसको आप और भी चीज़ मान सकते हैं, लेकिन हम लोग बेसिकली हंड्रेड परसेंट मानते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन आया हम लोग का, बोला क्या कि तीन सौ अड़तालीस का छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन प्रतिशत क्या होगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि एक चीज़ याद सकते याद रख सकते हैं, छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन असलियत में होता क्या है, तीन सौ अड़तालीस गुना छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन होता है दो बटा तीन, ठीक है। तो डायरेक्ट यहाँ दो बटा तीन से काट दीजिए, तो यहाँ से कट जाएगा एक सौ सोलह बार में, एक सौ सोलह गुने दो बराबर, तो तीन से एक सौ सोलह बार में कट गया, एक सौ सोलह गुने दो, तो आ रहा आ गया हमारा दो सौ बत्तीस। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान बन जाता है जब आपको कि फ्रैक्शन का वैल्यू पता हो। आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है, कि इसको कैसे याद रखा जाए। कि जैसे मान के चलिए बोलते हैं तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन, तो इसको हम अगर सॉल्व करेंगे, चेंज करेंगे तो सौ बटा तीन प्रतिशत आएगा, तो फिर से चेंज करेंगे तो हम डायरेक्टली इसका वैल्यू एक बटा तीन ही क्यों नहीं याद रख लें, तो क्वेश्चन आसान बन जाता है। जैसे इसका बना कि इसका वैल्यू क्या होता है, दो बटा तीन होता है। तो फ्रैक्शन का अगर एग्जैक्ट वैल्यू पता हो, पर फ्रैक्शन में जो भी परसेंट है उसका हमको फ्रैक्शनल वैल्यू पता हो, तो क्वेश्चन बिल्कुल आसान बन जाता है, जिसको हम लोग देखेंगे आगे के वीडियो में या क्लासेस में देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या है कि यदि ए के पाँच परसेंट का मान दस है तो ए का मान क्या होगा। तो ए का पाँच प्रतिशत बराबर बताता है दस, तो हमको निकालना टोटल, तो सौ, तो पाँच सौ जो है पाँच का कितना गुना है, तो बीस गुना है, तो डायरेक्टली दस को क्या करिए, बीस गुना कर दीजिए, तो दस गुने बीस कितना आ गया, दो सौ। तो ये हो गया हमारा आंसर। आगे देखिए इसी तरह बोलता है यदि एक विद्यालय में विद्यार्थियों में सत्तर प्रतिशत लड़के हैं तथा पाँच सौ चार लड़कियां हों, यानी इतना बॉयज़ हो गया और गर्ल्स हो गई इतना, तो बॉयज़ अगर सत्तर प्रतिशत है तो हम बताएं थे कि टोटल परसेंट हमेशा कितना होता है, सौ। तो यानी जो गर्ल्स होंगी वो कितना होगी, हंड्रेड माइनस सेवेंटी, यानी तीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत लड़कियाँ होंगी। तो हमको पूछा है कि लड़कों की संख्या क्या है, तो हमको पता चल गया क्या कि तीस प्रतिशत बराबर कितना है, पाँच सौ चार।
ठीक है, इसको काटते हैं तो तीन से कट जाएगा दस बार में, तीन से इसको काटेंगे तो कितना में कट जाएगा, तीन एकम तीन, छः आठ, तो दस परसेंट बराबर आ गया मेरा एक सौ अड़सठ। तो हमको निकालना क्या है, लड़कों की संख्या, तो लड़कों की संख्या कितनी है, सत्तर प्रतिशत, तो सत्तर परसेंट, तो दस परसेंट बराबर एक सौ अड़सठ, तो सत्तर परसेंट बराबर क्या होगा, तो ये कितना गुना है, तो सात गुना है, तो यहाँ से इसको सात गुना कर दीजिए तो कितना आ जाएगा हमारा ग्यारह सौ छिहत्तर, ये हो गया आंसर। तो ये मेथड जो हम यहाँ पे कर रहे हैं इससे बहुत टाइम बचेगा और इजीली क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। बस आपको क्या करना है, उसका मल्टीपल कर देना है, देखना है कि कितना का मल्टीपल में, सेवन का मल्टीपल है, एट का मल्टीपल है, बीस गुना है, जितना भी गुना है राइट हैंड साइड को भी उतना ही से गुना कर देना और मेरा आंसर आ जाएगा। आगे देखते हैं हम लोग, यहाँ पे बोला क्या है कि यदि ए की आय बी की आय से पच्चीस प्रतिशत कम है, ए की आय बी की आय से पच्चीस प्रतिशत कम है, तो बी की आय को मान लेते हैं सौ, तो ए की आय क्या हो जाएगी, पच्चीस परसेंट कम, तो कितना होगा, पचहत्तर। ठीक है, तो हमसे क्वेश्चन क्या पूछा है, तो ए की आय बी की आय से पच्चीस प्रतिशत कम थी, तो बी एक बी की आय को हम लोग कितना मान लिए सौ, तो ए की आय कितना होगी पचहत्तर। तो हमसे पूछा है क्या, तो ए की आय बी की आय से कितने प्रतिशत अधिक है, यहाँ थोड़ा सा गलती हो गया, यहाँ बी होगा और यहाँ पे ए होगा। क्वेश्चन क्या बनेगा कि बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत अधिक है, तो तुलना किससे हो रहा है, ए से हो रहा है। ठीक है, हमेशा देखिएगा जो जनरली क्वेश्चन में क्या होगा कि जो बाद वाला रहेगा उसी से तुलना हो रहा रहेगा। तो पूछा है क्या कि बी की आय ए की आय से कितना अधिक है, तो बी कितना अधिक है, तो दिख रहा है सौ माइनस पचहत्तर कितना, पच्चीस, तो पच्चीस अधिक है किससे, ए से, तो ए की आय कितना है पचहत्तर गुने सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर आया सौ बटा तीन प्रतिशत, यानी तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन, ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, हमेशा ध्यान दीजिएगा कि तुलना किससे हो रहा है, ठीक है, किसका तुलना किससे करना है, तो यहाँ बी का आय का तुलना करना है एक आय से, एक आय बाद में वो नीचे रहेगा और कितना अधिक है, पच्चीस अधिक है। अगला क्वेश्चन बोलता है एक संख्या को पहले दस परसेंट से तथा फिर बीस परसेंट से बढ़ाया गया तो कुल कितना होगा। तो एक तरीका याद रखिएगा कि लगातार जब भी बढ़े तो हम लोग कैसे बनाएंगे उसको, तो याद रखिए कि प्लस अगर कुछ बढ़ रहा है फिर एक बार और बढ़ गया तो इसको बनाएंगे कैसे, ये तरीका याद रखिएगा, ये plus A plus B A B by hundred. अब अगर दोनों में कोई भी नेगेटिव रहे, चाहे ये नेगेटिव हो या ए नेगेटिव हो, दोनों में से कुछ भी नेगेटिव हो, ठीक है, सपोज that ऐसा हो कि माइनस ए हो प्लस बी हो, तो हमेशा यहाँ पे नेगेटिव साइन रहेगा, चाहे ये नेगेटिव हो या फिर ये नेगेटिव हो, तो A into B by hundred, ये तरीका है।
इसका मैं, हम लोग सॉल्व करके देखेंगे कैसे ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ क्या किया कि पहले दस परसेंट बढ़ाया, फिर बीस परसेंट बढ़ाया, दस गुना बीस बाय सौ, दस और बीस कितना हो गया? तीस, तीस और इधर दो, कितना हो गया? बत्तीस प्रतिशत, ये आंसर हो गया, ठीक है। अब क्या है कि इसको ऐसे भी देख सकते हैं हम लोग, मान लीजिए कि पहले मान के लिए सौ था, ठीक है, उसको कितना किया? एक सौ दस बढ़ाया, एक सौ दस बटा सौ, फिर क्या किया? फिर से बढ़ाया तो एक सौ बीस बटा सौ, ठीक है, काटते हैं, ठीक है, तो कितना आ गया? एक सौ बत्तीस। देखिए बत्तीस, ग्यारह गुना बारह कितना हो गया? एक सौ बत्तीस हो गया, तो बत्तीस परसेंट बढ़ गया। बस यही चीज़ को ऐसे दिखाया गया, ठीक है। अभी सपोज that यहाँ पे क्या होता है कि पहला वाला नेगेटिव रहता तो सॉरी पहला वाला पॉजिटिव होता तो minus plus A minus B, तो भी यहाँ पे नेगेटिव साइन ही रहेगा, ठीक है, इसको याद रखिएगा। A into B sorry A plus plus B plus A into B by hundred, ठीक है। अब अगर इस हम दोनों में से कहीं भी नेगेटिव हो गया तो इसको नेगेटिव कर दीजिएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। बोलता है क्या कि जब एक साइकिल का मूल्य 20% कम किया गया तो बिक्री की गई साइकिल की संख्या में 20% बढ़ गई, यानी साइकिल का दाम जब 20% घटाया गया तो साइकिल का क्या हुआ कि बिक्री बढ़ गया 20%। तो हमको पता करना है कि दुकान को का जो भी बिक्री है उस पर क्या प्रभाव पड़ा होगा। सेम क्वेश्चन, तो पहले क्या हो रहा है कि 20% कम कर दिया, उसके बाद क्या किया कि 20% बढ़ा दिया, तो क्या होगा, तो हम बताएं अभी कि दोनों में कुछ भी माइनस हो जाए तो यहाँ पे माइनस का साइन आएगा, तो 20 गुने 20 बट्टे सौ, तो ये कैंसिल हो गया, zero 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 cancel, तो कितना आया माइनस चार परसेंट, यानी चार परसेंट की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी, ठीक है। ये मेथड आपको याद है तो इजीली बन सकता है। और डायरेक्टली अगर सेम रहेगा तो हम क्या करेंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, हम सीधे उसका निकालेंगे बीस का बीस प्रतिशत तो चार आंसर कमी, ठीक है। आगे देखिए, बोलता है किसी चुनाव में केवल दो प्रत्याशी हैं, जिस जिस प्रत्याशी को कुल पड़ने वाले वैध मतों का, यानी क्या बोला कि इन शॉर्ट बताया कि एक चुनाव हुआ, जो उसमें जीता उसको बासठ प्रतिशत वोट मिला, ठीक है, और वो कितना वोट से जीत गया, एक सौ चौवालीस वोट से जीता, तो टोटल वोट कितना होगा, सौ परसेंट, तो एक विनर होगा और एक क्या होगा, लूजर होगा। तो विनर को मिल रहा है बासठ प्रतिशत, ठीक है, तो लूजर को कितना मिला होगा, सौ माइनस बासठ यानी अड़तीस परसेंट।
रोटी होगी।
ठीक है, तो दोनों में देखिए तो अंतर कितना है, तो चौबीस प्रतिशत का अंतर है, है ना, अड़तीस और चौबीस बासठ हो गया। तो यहाँ पे अंतर कितना हो गया, चौबीस परसेंट, और मतों का अंतर कितना है, एक सौ चौवालीस, तो चौबीस प्रतिशत बराबर कितना हो गया, एक सौ चौवालीस। काट देते हैं, चौबीस से कितना में कट जाएगा, छः बार में कट जाएगा, यानी एक परसेंट बराबर छः हो गया। हमको निकालना क्या है, वैध मतों की संख्या क्या है, तो वैध मत कितना है, सौ परसेंट, तो एक कितना है, सौ गुना है, तो छः को भी सौ गुना कर दीजिए, तो कितना हो गया, छः सौ आंसर। तो ये मेथड, फिर ये हम लोग इसका मेथड, अगर इसे हम याद रखेंगे तो क्वेश्चन इजीली बनेगा। बस आपको देखना है कितना गुना है, ठीक है, उसको ऐसा हम चेंज कर लेना अपने जैसा भी आपको ईजिली होगा। बोलता है कि एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने पड़ते हैं। राम ने फिर राम ने तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए तथा वह साठ अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। तो बोल रहा है क्या कि वो एग्जाम है, उसमें अगर आपको पास होना है तो कितना परसेंट अंक लाना पड़ेगा, पैंतालीस परसेंट। अब जो राम एक लड़का है वो कितना तीस प्रतिशत अंक लाया, लेकिन साठ अंकों से अनुत्तीर्ण रह गया, पास नहीं हो पाया। तो बोला कि कुल पूर्णांक कितने, तो हम देख रहे हैं कि पास होने के लिए चाहिए पैंतालीस परसेंट, लाया तीस परसेंट, रह गया साठ अंक, तो यानी बचा कितना उसका, पैंतालीस माइनस तीस, यानी पंद्रह परसेंट और बच गया। पंद्रह परसेंट किसके बराबर है, साठ के बराबर है, तो पंद्रह प्रतिशत बराबर साठ, तो हमको निकालना है क्या, सौ परसेंट निकालना है। ठीक है, तो इसको काट दीजिए फट से, तो तीन से काटते हैं पाँच बार में, तीन से इसको भी काट दिए बीस बार में, तो पाँच परसेंट बराबर कितना आ गया, बीस। तो पाँच सौ जो है, पाँच जो है, पाँच को कितना गुना करेंगे कि सौ पहुँचेगा, तो बीस गुना, तो इसको भी बीस गुना कर दीजिए, चार सौ आंसर। इसका एक क्रॉस मेथड भी होता है, जैसे ऐसे लिखा होता है ना, पंद्रह प्रतिशत बराबर साठ, हमको अगर सौ का निकालना है तो क्या करेंगे, तो साठ गुने सौ बट्टे पंद्रह, पंद्रह चौके साठ, चार सौ। ठीक है, तो एक ये तरीका हो गया और एक ये तरीका हो गया। इसमें क्या करते हैं हम लोग, क्रॉस कर देते हैं। ठीक है, जो भी निकालना है उसको डायरेक्ट क्रॉस करके निकाल लेते हैं। आगे देखते हैं, बोलता है किसी त्रिभुज के आधार में दस प्रतिशत की वृद्धि की गई, तो क्षेत्रफल हमको क्या करना है कि क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन नहीं चाहिए, तो हम उसको ऊंचाई में कितना प्रतिशत की कमी करेंगे। तो त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता होता क्या होता है, एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई, दो चीज। तो एक को दस परसेंट बढ़ा दिए तो दूसरा को कितना घटाएं कि क्षेत्रफल में किसी भी तरह का कोई परिवर्तन ना हो। ठीक है, तो सपोज करिए कि अभी क्षेत्रफल था सौ, ठीक है, और उसको बढ़ा दिए कितना, दस, तो कितना हो गया होगा, एक सौ दस। अब वापस से इसको हमको यहाँ से यहाँ लाना है, तो कितना घटाएंगे, तो दस घटाएंगे, लेकिन दस किस में घटाएंगे, एक सौ दस में, गुने सौ, कितना आ गया, सौ बटा ग्यारह, पूर्णांक चेंज करेंगे नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह, सॉरी नौ पूर्णांक बटा ग्यारह, ये आंसर। तो ध्यान आपको क्या रखना है कि अब जो नया चेंज होगा वो किसमें होगा, जैसे दस परसेंट बढ़ा दिए, ठीक है, तो नया क्षेत्रफल ये आ गया। अब इसमें, इससे हमको वापस आना है इसमें, तो चेंजेस किसमें होगा, इसमें होगा। तो यही ध्यान रखना है कि दस परसेंट हम कमी कर रहे हैं तो किसमें कर रहे हैं, तो एक सौ दस में कर रहे हैं, तो दस बटा एक सौ दस गुने सौ, तो ये हो गया आंसर। फिर सीधा क्वेश्चन बोलता है क्या एक आयत की लंबाई में दस प्रतिशत वृद्धि करने पर चौड़ाई में बीस परसेंट कमी करने पर क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि अथवा कमी होगी। तो क्या किए, बोला कि एक आयत है उसमें उसका क्या करेंगे हम लोग कि उसका लंबाई में दस परसेंट का वृद्धि करेंगे और चौड़ाई में बीस परसेंट का कमी करेंगे, तो क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि अथवा कमी होगी ये बताना है। तो वही वाला मेथड। तो सबसे पहले क्या करना है, प्लस दस, उसके बाद माइनस बीस। तो हम बताएँ जब भी अगर सेम प्लस प्लस आएगा तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन गलती से माइनस कहीं भी, भी हो गया, दोनों जगह हो गया, तो हम लोग माइनस रखेंगे आगे। तो माइनस दस गुने बीस बटा सौ, दस में बीस गया तो आ गया दस, माइनस में दस, और यहाँ आ गया कितना दो, यानी बारह परसेंट का क्या हो जाएगा, कमी हो जाएगा। ठीक है, वो ट्रेडिशनल मेथड से भी बना सकते हैं कि पहले एक सौ दस हो गया, ठीक है, फिर अस्सी हो गया, ठीक है, यहाँ मान लीजिए सौ था, तो double zero double zero cancel out, यहाँ पे ये ख़त्म हो गया, कितना हो गया अट्ठासी, तो कितना कम हो गया, बारह प्रतिशत कम हो गया। इससे भी जा सकते हैं, इससे भी जा, लेकिन ये अच्छा मेथड है, इससे क्वेश्चन जल्दी बनता है। फिर बोलता है कि पहले किसी संख्या को दस परसेंट कम कर दिया गया, इसके बाद दस परसेंट उसमें वृद्धि किया गया, तो जो संख्या प्राप्त हुआ, ठीक है, वो प्रारंभिक संख्या से कितना कम है, पचास परसेंट कम है। इन शॉर्ट बोल रहा है कि एक संख्या को दस परसेंट पहले क्या कर दिए, कम कर दिए, फिर दस परसेंट बढ़ा दिए, तो जो नया संख्या बना वो पहले संख्या से क्या हुआ, पचास परसेंट कम हो गया। तो आखिर चेंज कितना हुआ हम पहले पता करते हैं। तो हम पता करते हैं क्या कि वो पहले माइनस दस हुआ, फिर प्लस दस हुआ, तो यहाँ माइनस हो जाएगा दस गुने दस बटा सौ, ये कैंसिल आउट हो गया। यहाँ जीरो जीरो कटा कितना आ गया, माइनस एक, यानी एक परसेंट का क्या हो गया, कमी हो गया। और यही एक परसेंट बराबर कितना है, पचास है, है ना। तो हमको बोला है क्या कि प्रारंभिक संख्या क्या था, सौ परसेंट बराबर निकालना है, तो सौ परसेंट क्या हो जाएगा, सौ से गुना हो जाएगा, है ना, तो पाँच हज़ार आंसर। तो ये मेथड और ये मेथड का यूज़ से आप क्वेश्चन को बना सकते हैं इजीली। और इसी तरह क्वेश्चन एग्जाम में भी आएगा। एक कॉलेज में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात इतना है, तो बॉयज़ यहाँ गर्ल्स यहाँ, इसका अनुपात क्या है, सात अनुपात आठ। बोलता है यदि लड़कों और लड़कियों की संख्या में इतना प्रतिशत और इतना प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है तो नया अनुपात क्या होगा, तो बीस परसेंट बढ़ाए और इसको दस परसेंट बढ़ाए, ठीक है, लड़का को बढ़ाया बीस परसेंट और लड़की को बढ़ाया दस परसेंट, तो बीस परसेंट बढ़ाए तो सीधा सीधी हम क्या करते हैं, इसका इसको बढ़ाते हैं। अभी सौ परसेंट है, इसको बीस परसेंट बढ़ाएंगे, ठीक है, तो गुना होगा कितना से, एक सौ बीस से, और ये गुना कितना से होगा, एक सौ दस से, है ना। सौ में बीस परसेंट बढ़ाएंगे कितना हो जाएगा, एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा ना, तो डायरेक्टली उसको एक सौ बीस बीस से गुना कर दे रहे हैं। इसी को आप छोटा कर सकते हैं क्या, जीरो जीरो कट गया, बारह सत्ते और काट सकते हैं, मान चलिए चलिए छोड़िए, बारह सत्ते कितना हो गया? चौरासी और ग्यारह अठे अट्ठासी। काट देते हैं तो चार से कटेगा ये इक्कीस बार में और चार से कटेगा ये बाईस बार में, तो इक्कीस अनुपात बाईस, ये हो गया आंसर। ठीक है, बस थोड़ा सा यहाँ दिमाग लगाना और कुछ नहीं करना, उसी तरह बन जाएगा क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, बोलता है अजय अपने वेतन का पच्चीस परसेंट घर के किराए में, पाँच प्रतिशत खा मतलब खाने के सामान में, पंद्रह परसेंट यात्रा में, दस परसेंट कपड़े में खर्च करता है और इतना रुपये क्या करता है, बचाता है। तो अजय की मासिक आय क्या है? ठीक है, तो इधर हो गया पच्चीस परसेंट प्लस पाँच परसेंट प्लस पंद्रह परसेंट प्लस दस परसेंट, तो पच्चीस पाँच तीस, तीस और दस चालीस, चालीस और पंद्रह पचपन परसेंट। पचपन परसेंट क्या कर रहा है, वो खर्च कर दे रहा है, इतना पैसा खत्म हो गया तो बचा कितना, तो सौ माइनस पचपन, ठीक है, कितना? पैंतालीस परसेंट पैसा उसका क्या है, सेविंग है उसका, ये क्या है? उसका सेविंग है,
पचपन हज़ार।
है ना। तो यानी पैंतालीस प्रतिशत किसके बराबर है, सत्ताईस हज़ार के बराबर है। तो हमको निकालना है कि उसका मासिक है, तो उसका मासिक आय क्या होगा, टोटल पैसा सौ प्रतिशत होगा, वही निकालना है। तो सौ परसेंट को फाइंड आउट करना है, तो काट देते हैं नौ पचे पैंतालीस और नौ तिया सत्ताईस, सॉरी एक जीरो कम होगा, तीन हज़ार। पाँच से सौ कितना गुना है, बीस गुना है, ठीक है, बीस गुना पाँच को करेंगे सौ आ जाएगा ना, तो इसको बीस गुना कर देते हैं, तो बीस तिया साठ, साठ हज़ार। तो ये उसका क्या हो गया, इनकम हो गया, मंथली इनकम। तो इस तरह गुना का मेथड आप इजीली निकाल सकते हैं तुरंत देख के, ठीक है, और गलती भी बहुत कम होगा। बाकी इधर समझ ही गए आप। तो इस तरह करके हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखें आज, इसमें से कुछ क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं और इसी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे भी। दस क्वेश्चन आएंगे और लगातार आप जुड़े रहिएगा यहाँ से, तो दस में से दस क्वेश्चन आपसे बिल्कुल बनेंगे। Percentage का के कुछ और भी क्वेश्चंस लेके हम लोग आएंगे। जैसा कि हम बता चुके हैं कि हम लोग का एक कोर्स लॉन्च किया गया है जो कुछ दिन में चालू हो जाएगा और चल भी रहा है शायद। उसको आप जाके इस ऐप को अपना फ़ोन पे इंस्टॉल करिए और जाके उसको ज्वाइन करिए। बाकी किसी भी तरह का झारखंड में कोई भी तरह का फॉर्म निकलता है, चाहे वो JPSC हो, JSSC हो, किसी भी तरह का, उसमें सबका आपको यहाँ पे जानकारी मिलेगा, उससे रिलेटेड pdf मिलेगा, उसका आप सेट यहाँ से मार सकते हैं, प्रीवियस क्वेश्चन देख सकते हैं। तो इस ऐप को इंस्टॉल करिए। इसी के साथ आज हम लोग ख़त्म करते हैं। Thank you.